मौसम ने एक बार फिर करवट ली है और आप देख सकते हैं कि Chandigarh में मौसम सुहाना कह सकते हैं, बारिश हो रही है और बारिश अभी-अभी होकर के रुकी है, रात भर बारिश हुई है। और हरियाणा की बात करें, Chandigarh की बात करें, पंजाब की बात करें तो लगातार ये पहले से पूर्वानुमान लगाया गया था जो मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उसकी तरफ से कि एक तारीख, दो तारीख और तीन तारीख, तीन दिन लगातार बारिश होगी, ओलावृष्टि होगी और उसी का असर कहीं ना कहीं दिख रहा है कि पंचकुला में, Chandigarh में, पंजाब के कई हिस्सों में, हरियाणा के कई जिलों के अंदर बारिश हुई है और रात को तेज बारिश हुई है। अभी भी जो है बारिश, अभी हल्की सी बारिश रुकी है। हम Chandigarh में Sukhna Lake पर मौजूद हैं। हालांकि Sukhna Lake पर लोगों की काफी भीड़ रहती है, लेकिन बारिश के कारण अब जो सैलानी हैं वो अभी नहीं पहुंच रहे हैं, जो आम लोग हैं वो भी नहीं पहुंच रहे हैं। लेकिन Sukhna Lake का पानी आप देख सकते हैं कि Sukhna Lake का पानी पूरा लबालब भरा हुआ है। तो कहीं ना कहीं जो मौसम बदल रहा है और एक बार फिर ठंड बढ़ने का कहीं ना कहीं आसार बने हैं कि तीन से चार डिग्री टेम्परेचर घट सकता है, जैसा कि मौसम वैज्ञानिकों ने बताया कि तीन से चार डिग्री टेम्परेचर घटेगा। और अभी जो फसलों की अगर बात करें तो फसलों के लिए कहीं ना कहीं ये जो बारिश है या ओलावृष्टि होगी वो नुकसानदायक साबित हो सकती है। तो उसके लिए भी अलग-अलग जो चेतावनियां हैं, जो एडवाइजरी है वो जारी की गई है। लेकिन जो मौसम है वो ठंडा भी कह सकते हैं कि ठंडा हुआ है, क्योंकि अभी दो दिन पहले की अगर बात करें तो गर्मी महसूस होने लग गई थी और अचानक मौसम फिर से बदला है। अब तीन दिन, अब कल का दिन और बाकी बचता है, कल के दिन भी बारिश की संभावना जताई जा रही है कि बारिश होगी और कुछ जिलों के अंदर ओलावृष्टि की भी संभावना जताई जा रही है। अब देखना होगा कि आने वाले दिनों के अंदर अब जो गर्मी का मौसम आने वाला है, अब गर्मी जब शुरू होने वाली है तो मौसम अभी ठंडा होता है या फिर गर्मी जो अब शुरू होने वाली है वो चालू हो जाती है। कैमरामैन सन्नी सिद्धू के साथ अंकित उदानी, News18 Chandigarh.